Hello friends, तो आज की जो हमारी वीडियो है ना, तो मैं उसमें एक्सप्लेन करने वाला हूँ कि ये PreviewProvider क्या है। मतलब बेसिकली इतने पार्ट को मैं एक्सप्लेन करने वाला हूँ। उसमें PreviewProvider, व्यू, सम, सारा कुछ मैं एक्सप्लेन करने वाला हूँ कि इसकी डेफिनेशन इसी तरह से क्यों है। जैसे अगर मैं PreviewProvider की बात पूछूँ तो ये सिंपल सा एक ना तो क्लास है ना प्रोटोकॉल है, सॉरी ना तो क्लास है ना स्ट्रक्ट है ना डेलीगेट है, कुछ नहीं है। ये सिर्फ और सिर्फ एक प्रोटोकॉल है, जाके जंप टू डेफिनेशन जा कर सकते हैं। और ये कब से कैसे आया है, iOS 13 में आया है, उसके बाद टेन पॉइंट, मैक ओ एस का वर्जन ये है। इसने जैसे हम सिंपल से डेलीगेट बनाते हैं उसे क्लास से इनहेरिट करा देते हैं, तो इसी से इसने PreviewProvider से इनहेरिट कर रखा है। दूसरा, अब जो ये सम Keyword है ना, सम क्या है, इस सम एक ओपेक टाइप ही है जो सिंपल किसी भी टाइप के व्यू को रिटर्न करेगा ना। अब इसने इस टाइप के सिंटैक्स को ही क्यों बनाया है ना, मैं एक्सप्लेन करूँगा। इस, इसमें एक सिंपल से वर्ड का मतलब है एसोसिएट टाइप वैल्यूज जो रहती हैं, एसोसिएट टाइप, वही खेल है सारा कुछ, और उसके अलावा कुछ नहीं है। दूसरा, ये व्यू क्या है ना, व्यू नॉर्मली, क्योंकि नॉर्मली कन्फ्यूज़न रहती है ना कि ये व्यू कोई पूरे पूरे व्यू को डेकोरेट कर रहा है तो क्या पता ये SwiftUI के यूआई व्यू से इक्वल है, है ना, पर वो इससे इक्वल नहीं है। इंटरनली में भी इक्वल होता हो पर इसमें तो नहीं है। क्यों? क्योंकि अगर मैं यहाँ पे जाऊँ ना व्यू पे, तो व्यू पे यहाँ पे आपको दिखेगा ये सिंपल सा एक प्रोटोकॉल है, लेकिन अगर SwiftUI का यूआई व्यू देखा हो तो उसकी पेरेंट क्लास एक क्लास ही रहती है ना, क्लास ही है बेसिकली वो। तो ये तो प्रोटोकॉल है, ये भी PreviewProvider भी एक प्रोटोकॉल है और सम एक ओपेक टाइप है ना। अब मैं इस पे व्यू पे जाऊँ ना जंप टू डेफिनेशन करके, तो यहाँ पे एक वेरिएबल है, वेरिएबल हाँ associatedtype, यानी कि associatedtype बॉडी। इसका मतलब क्या है? इसका मतलब ये है कि एक एसो, जैसे देखो अब इसमें तो समझ आएगा नहीं, मैं ना एक दूसरा स्ट्रक्ट बना लेते हैं, स्ट्रक्ट या फिर प्रोटोकॉल बनाते हैं ना, प्रोटोकॉल टेस्ट मैंने बनाया प्रोटोकॉल टेस्ट, और इसके अंदर मैंने एक associatedtype बनाया नेम। अब देखो इसका नाम मुझे पता नहीं है ना, associatedtype नेम का स्ट्रिंग है, इंट है, बूल है, वेरिएबल है, कुछ भी नहीं पता ना मुझे। अब मैं PreviewProvider की जगह यहाँ पे मैं करता हूँ टेस्ट, ठीक है, और टेस्ट करते ही ना अब इसने मुझसे क्या कहा, अब ये कहेगा जैसे अब वार्निंग आने वाली है, फिर एरर आएगी कि इस ये नेम को इनहेरिट करा लो, इनहेरिट सॉरी इनहेरिट नहीं मतलब डिफाइन कर दो, इसका टाइप डिफाइन कर दो। जैसे home PreviewProvider does not conform to protocol test. अब जैसे ही मैंने लिखा ना टाइप एलियस टाइप, टाइप क्या पूछ रहा है, टाइप पूछ रहा है इस नेम का टाइप ना। अब मैं यहाँ लिख दूँ स्ट्रिंग ना, स्ट्रिंग, तो सिंपल सा ये जो नेम है वो एक स्ट्रिंग का टाइप बन जाएगा। तो इसी तरह से जो प्रीव्यू है ना, प्रीव्यू, प्रीव्यू भी एक इनके अंदर भी एक associatedtype ही है। जैसे हम, जैसे मैं इसके अंदर गया था PreviewProvider के अंदर, तो ये भी सिंपल एक associatedtype ही वेरिएबल है। जैसे ये लिख रहा है प्रीव्यूज है ना, तो associatedtype है, तो इस वजह से मुझे इसका टाइप बताना पड़ रहा है। और टाइप मैंने कहाँ बताया, ये है ना, ये टाइप है। और सेम इसी की तरह व्यू के पास भी एक एसोसिएट टाइप है जो कि बॉडी है, और वो क्या है, ये होम व्यू ना। तो सिंपल सा यही है। दूसरा PreviewProvider पता पड़ गया ये प्रोटोकॉल है, व्यू पता पड़ गया वो भी प्रोटोकॉल है, सम पता पड़ गया वो भी कि एक ओपेक टाइप है ना। दूसरा कि ये इस तरह से डेफिनेशन क्यों है इसकी, क्योंकि ये associatedtype वैल्यूज़ को ही होल्ड करके रखता है और उनकी डेफिनेशन मुझे बतानी पड़ती है। और इसमें कुछ जैसे हाँ, और दूसरा ये है कि जैसे इसमें जो PreviewProvider की जो डेफिनेशन, मतलब अगर कोई इन डेप्थ में थोड़ा बहुत अगर देखना है, इंटरेस्टेड है कोई, तो इसको पढ़ सकता है। ये सिर्फ डिक्टो कॉपी है, मतलब जितनी भी लाइन है ना इसकी डिक्टो कॉपी है इनकी एप्पल की डॉक्स है, वहीं का कोड यहाँ पे है, यहाँ का कोड वहाँ पे है ना। एक और इंटरेस्टिंग सी चीज़, जैसे होम व्यू है, अब होम व्यू में मतलब ये कौन से डिवाइस पे रन होगी वो बाय डिफ़ॉल्ट यहीं से उठा लेता है ना। एट है तो एट पे रन होगी। अगर मैं मान लो मैं यहाँ से आईफोन थर्टीन प्रो मैक्स कर दूँ और यहाँ से रिज्यूमे कर रिज्यूम कर दूँ ना, तो बाय डिफ़ॉल्ट ये अभी तो प्रीव्यू एट पे दिखाएगा ना, पर रन होने के बाद ये बाय डिफ़ॉल्ट अपने आप थर्टीन प्रो पे आ गया ना, तो ये हिंट उठाता है यहीं से। दूसरा, अगर मुझे यहाँ इसी की प्रीव्यू की अगर मुझे क्या करना है, वो करनी है चेंज, क्या बोलते हैं, डिवाइस प्रीव्यू लाइट मोड में है या डार्क मोड में है, तो इस कलर स्क्रीन कलर स्कीम करके ना डॉट डार्क मोड में, अब देखो कलर स्कीम किया, रन कर दी, सॉरी मैंने रन नहीं करनी ना, इसको रिज्यूम कर देना। तो अब ये डार्क मोड में इनेबल कर देगा इसे, सॉरी कलर स्कीम नहीं रहता, कुछ और ही रहता होगा, scheme colour scheme preferred, sorry हाँ प्रेफर्ड रहता है ना, preferred colour scheme dot dark. अब मैं करूँगा डार्क, ठीक है, तो यहाँ से डार्क मोड में आ गया ना। इसके अलावा लाइट मोड में करूँ तो लाइट मोड में हो जाएगा। तो ये काफ़ी सिंपल है SwiftUI में, कि SwiftUI में मतलब किसी स्क्रीन को आपको डार्क मोड सपोर्ट देना है, किसी को डार्क मोड सपोर्ट नहीं देना, तो वो सिंपल से यहीं से चेंज कर सकते हैं और कुछ करने की ज़रूरत भी नहीं पड़ती उसमें। अब मान लो कि मैंने लाइट मोड दिया, डार्क मोड दिया, अब मान लो कि टेक्स्ट है, टेक्स्ट को मैं क्या करना है, मुझे बस वही करना है, प्रेफर्ड डॉट डार्क मोड दिया, कुछ नहीं करना है, यहाँ से डार्क मोड दिया। अब ये इस वाले को ना उठा के इसकी पेरेंट मतलब जहाँ से प्रीव्यू कर रहा है उसको लेगा, ठीक है। तो PreviewProvider में तो इतना ही है, सिंपल सा टॉपिक है, कोई ज़्यादा मैंने हार्ड एंड वो बताया नहीं कि क्या है एक्चुअल में। associatedtype बताया है कि मतलब क्यों मतलब सम व्यू लिखते हैं हम, क्योंकि हमें उसका टाइप बताना पड़ता है प्रीव्यू का। और इसके अंदर यहाँ पे तो कुछ बताने की ज़रूरत नहीं, क्योंकि ये रिटर्न सिंपल सा कर देता है, क्योंकि इसे चाहिए व्यू, हमने इसे व्यू प्रोवाइड कर दिया। और दूसरा जो PreviewProvider है ना, जो इसके प्रीव्यूज़ हैं वो स्टैटिकली एलोकेट होते हैं। स्टैटिकली मतलब अगर मल्टीपल जगह से इसे कॉल करा रहे हैं तो एक ही बार में इंस्टेंस बने, बार बार इंस्टेंस ना बने, तो ये स्टैटिक बनाया जाता है। स्टैटिक का तो लॉजिक सिंपल ही है, कोई सिंगलटन क्लास पढ़ी हो किसी ने तो वहाँ पे दिख जाएगी। ऊपर वैसे मैंने एक्सप्लेन किया है कि सिंगलटन क्लास क्या है प्रॉपर, उस तरीके से जाके देख सकते हैं। तो यही था PreviewProvider में, कुछ ज़्यादा खास है नहीं, ठीक है, इतना ही है। मिलते हैं ना, अच्छी लगे वीडियो तो लाइक वाइक कर लेना और ज़्यादा अच्छी लगे सब्सक्राइब कर लेना। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।